जिसमें ये कहा जाता है कि तू अपनी वाइफ को बोल कि वो CO की वाइफ से सॉरी फील करे, नहीं तो बहुत बुरा होगा। और वैसे तेरी वाइफ की औकात ही क्या है कि वो एक CO की वाइफ से ऐसे बात करे और ऐसे उसके सामने खड़ी होके बात करे, ऐसी उसकी औकात ही क्या है? इस तरह से उसने मुझे कहा। तो मेरे हस्बैंड ने ये कहा कि मेरी वाइफ की कोई गलती नहीं है जिससे कि वो माफ़ी मांगे, उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। उसके बाद क्या होता है कि इसका रीज़न।
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मैं RAVINDER FOJI। आज एक वीडियो आया है 12 मिनट का। ये वीडियो एक हमारे सेना के नायक साहब की फैमिली का है जिनका नाम है ज्योति। उन्होंने मेरे पास भेजा है। ये वही ज्योति मैडम है जिन्होंने CO कि मेडम को जवाब दिया था और उनको कहा था कि मैं आपका हुक्म मानने के लिए बाध्य नहीं हूं। सबसे पहले मैं आपको वीडियो का एक छोटा सा ट्रेलर दिखाता हूं और आज उस वीडियो में उन्होंने CO कि मेडम की वो धज्जियां उड़ाई हैं। मैं सबसे पहले इनको सैल्यूट करता हूं और मैं आज इस चैनल के जरिए मैं आज मेरी जो आत्माएं हैं खुश हुई हैं कि हमारी इस मुहिम में कोई तो जगह है, वरना तो हम तो चाहे वो काले कानूनों की वजह से हो या इनकी तानाशाही की वजह से हो या कुछ मजबूरियों की वजह से हमारे जवान और हम तो दबे हुए हैं। गुलामी की वो जंजीरें जो हमने जकड़ी हुई हैं, कम से कम एक उस गुलामी के जंजीर से बाहर निकलकर इन्होंने आवाज उठाई। पहले मैं आपको इनका 2 मिनट का ये वीडियो सुनाता हूं कुछ समय का, फिर इनका बचा हुआ जो 12 मिनट का वीडियो है मैं आपको सुनाऊंगा।
नमस्कार, मेरा नाम ज्योति है और मैं एक जवान की वाइफ हूँ। अभी कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो डाला था जिसको आप सभी ने देखा है। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि ऐसा क्या हुआ था कि मुझे वो ऑडियो को अपलोड करना पड़ा। लगभग तीन महीने से मुझे CO की वाइफ परेशान कर रही, तो उसको बोली थी कि सिर्फ CO या CO की वाइफ ही मुझे नहीं झुका रहे थे, बल्कि रेजिमेंट के बहुत सारे बंदे मुझे झुकने को बोल रहे थे, जो कि CO के चमचे आगे पीछे घूमते फिरते हैं, वो मुझे झुकने के लिए बोल रहे थे और धमकियां दे रहे थे। मैंने उनकी बात नहीं मानी। इस पर टाइम से ये परेशान थे। एक दिन जब मैंने इनको कॉल किया तो ये रोने लग गए फ़ोन पे, एकदम से इनको रोना आ गया। तो मैंने ये कहा क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हो? तो उन्होंने मुझे इतना ही कहा कि ठीक है, ये बात है, इसको यहीं ख़त्म करते हैं और हम यहाँ से चले जाते हैं, क्योंकि मुझे बहुत टॉर्चर किया जा रहा है, हर एक बंदा मुझे धमकी दे रहा है।
आपने ये वीडियो देख लिया होगा। ये वही मैडम है जिनको CO कि मेडम ने जबरदस्ती क्वार्टर खाली करने के लिए बोला था।
जिनको कुछ काम के लिए, कविता लिखने के लिए, फैमिली वेलफेयर के नाम पर लगातार तीन महीने से तंग किया जा रहा था, ऐसे ऐसे काम के लिए इनको बोला जा रहा था, और यहाँ तक कि कुछ और CO मेडम ने इनको जो धमकियाँ दी थी, एक बार आज मैं थोड़ा सा, क्योंकि बहुत से लोग हो सकता है उस वीडियो को नहीं देख पाए हों, ये रिकॉर्डिंग आपको एक बार फिर सुना देता हूँ कि वो दिक्कत क्या थी। ये थी वो रिकॉर्डिंग,
सबको देना है, वेलफेयर सबके लिए होता है, सेंट्रलाइज वेलफेयर होता है, किसी एक के लिए नहीं होता है।
मैम मैंने अभी रिप्लाई किया है, मेरा नेट नहीं चलता है तो इसीलिए मैम मैंने आज कर दिया।
जब हमने बोला आपको मैडम, जब हम, जब मैंने मैसेज दिलवाया, मैं फोन चेक करूँ आपका, मैं घर में आके चेक करूँ आपका, आप ज्यादा स्मार्ट मत बनिए, समझ में आया? ढंग से रहना है तो रहिए, वरना घर जाइए।
ठीक है मैम, कोई बात नहीं, मुझे आप घर ही।
ये रिकॉर्डिंग मैंने उस दिन भी सुना दी थी, और जब इनका कोई काम नहीं सुना तो CO मेडम ने इनको धमकी दी थी कि नहीं रहना तो घर जाओ। जैसे यहाँ इस वीडियो में आपको दूसरा फिर सुनाता हूँ, ये छोटा सा, वैसे तो आपने पिछले में सुन लिया था।
हेलो।
हेलो ज्योति,
नमस्ते मैम।
पैकिंग हो गई तुम्हारी?
पैकिंग?
हाँ, घर जा रही थी ना, मैंने तुम्हें बोला और तुमने बोला कि हाँ मैम ओके ठीक है।
हाँ जी मैम, आपने तो हमें बोला है, मुझे बोला है कि तुम घर जाओ, पर मेरे हस्बैंड को तो नहीं बोला गया कि पैकिंग करवाओ।
हाँ हाँ, अच्छा ठीक है, हस्बैंड को बुलवाना पड़ेगा, ठीक है मैं बुला। सबके तो ऑनलाइन एक्टिविटीज हो रही है, मैं अगर स्ट्रिक्ट नहीं हूँ, मैं दूसरी सीईओ की वाइफ की तरह सबको ऑनलाइन गूगल मीट पे इन्वॉल्व नहीं करती हूँ, मैं जबरदस्ती प्रेशर नहीं डाल रही हूँ, तो that means इसका मतलब ये है कि आप लोग मुझे रिस्पेक्ट देना बंद कर दोगे। मैं अगर आप पता है अदर यूनिट्स में कितने ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं, कितनी ऑनलाइन एक्टिविटीज हो रही हैं, कितने लोगों को बार-बार गूगल मीट पे जाके, जूम पे जाके अटेंड करना पड़ता है। मैं आप लोगों को अगर बिल्कुल भी परेशान नहीं कर रही हूँ तो आप लोग मुझे इस तरीके से जवाब दोगे? आप मुझे जवाब दे कैसे सकती हो? आप मुझे जवाब दे कैसे सकती हो? आपके हस्बैंड ने आपको सिखाया नहीं है कि सीनियर्स क्या होते हैं?
इन्होंने ये भी बोला है कि और चमचे भी, CO के साथ साथ बहुत से चमचों ने भी फोन किया, मेरे हस्बैंड को भी मेरे को भी, कि क्यों CO से पंगा ले रही हो, वो तो बहुत बड़ी तोप है, ये कर देगा फलाना कर देगा, और कहा कि तुम सॉरी मांग लो तो तुम्हारा क्वार्टर भी रह जाएगा और तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। लेकिन मैं सैल्यूट करता हूं, जय हिंद बोलता हूं इनको, कि इनके अंदर वो खानदानी खून, ब्लड के अंदर बोलते हैं ना, जिसके ब्लड के अंदर गुलामी नहीं होती है वो कभी किसी की गुलाम नहीं करता। सेना में बहुत ऐसे जवान हैं जिनको कितना भी प्रेशर या कुछ भी हो, लेकिन वो कभी भी गुलामी सहन नहीं करते हैं। लेकिन जिनका खून पानी बन चुका है वही लोग सेवादारी, बूट पुलिस और कुत्ते को मारे हैं। लेकिन उनकी वजह से जिनकी रगों में मजबूत खून है उनको भी ये बदनामी का दाग सुनना पड़ता है कि आधे फौजी कुत्ता को मारे हैं।
लेकिन आज मुझे हम देश की सेवा के लिए भर्ती होते हैं, लेकिन वहाँ इन हरामखोर अफसरों ने हमें अपना निजी गुलाम समझ लिया है। ये चाहते हैं कि ये जो कहें, चाहे वो सही है या गलत हो, वो हम लोग करते हैं। बहुत से ऐसे मामले जिनमें हमें पता रहता है कि ये गैरकानूनी है, ये देश के विरुद्ध है, हमारी रेजिमेंट के विरुद्ध है, लेकिन फिर भी हम CO को या उनके बड़े अधिकारियों को खुश करने के लिए वो गलत काम भी कर देते हैं, क्योंकि हमें यही शिक्षा देते हैं ये लोग। ये कहते हैं कि जो सीनियर ने बोल दिया, senior is god, junior is nothing. तो मैं चाहता हूँ कि ये जो पुरानी परंपराएँ, इन पुरानी परंपराओं को जो वे फिजूल बनी हुई हैं, बहुत सी ऐसी परंपराएँ जिनका कोई आज के दिन में कोई तथ्य नहीं है, जो फालतू में अंग्रेजों के समय बनी हुई थी, उनको जंजीरों को, गुलामी को तोड़ो और उस तोड़े तो, और वरना धीरे धीरे हमारे 20% लोग तो लगे ही हैं बूट पॉलिश में, वो हथियार चलाना भूल चुके हैं। एक तरह के बोलते हैं ना सिविल सर्वेंट की तरह सिर्फ वो एज ए नौकर है, उनके बाहर वो जो चितकबरी वर्दी है ना, वो शेर की खाल में अंदर गीदड़ बन चुके हैं वो लोग। इसलिए आज मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, पहले ही वो वीडियो ज्यादा है, वो वीडियो देखें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हमें हमेशा की तरह आज से फिर मेरा नंबर बयासी नब्बे पैंतीस पैंतालीस तेरह, ये मेरा मोबाइल नंबर, ऊपर है मेरा छह सौ बारह छह सौ बयालीस तैंतीस छह सौ, रविंद्र सिंह के नाम से एसबीआई का अकाउंट है। हमेशा की तरह मैं इसलिए देता हूं कि ऐसे मामलों को उजागर कर सकें और जिनके पास नंबर नहीं है मेरा नंबर पहुंच सके और वो चीज हमारे तक आप भेजो ताकि इस लड़ाई को हम कंटिन्यू लड़ सकें। डरना और इन गुलामी को जंजीरों को अगर जकड़ते रहोगे तो कोई पैसा बड़ी चीज नहीं है दोस्तों, पैसा रंडी के पास भी होता है लेकिन वो इज्जत नहीं पाती है। और हमारे ऊपर ये जो दाग है, चाहे वो सहायक प्रथा के हों, चाहे इनकी तानाशाही से हम दबे बैठे हों, और इसी कारण सिविल में भी ये पुलिस की औकात नहीं है कि किसी जवान से टकरा जाए। ना तो ये पहले वाले अफसर हैं, ऐसा भी नहीं है कि ये खानदानी अफसर हों जो जवान के लिए सिविल में बंदूकें तक चला देते थे, पुलिस स्टेशन को तोड़फोड़ कर देते थे, वो भी नहीं रहे। अब तो ये सिविल में भीगी बिल्ली और अंदर शेर बने बैठे हैं और निचोड़ रहे हैं जवान का खून तक पीने की अगर जरूरत पड़ी तो जवान का खून भी बेच देंगे, ऐसे लोग हो रखे हैं। तो इनके खिलाफ आवाज उठाने के लिए ये चैनल है और खुशी है कि इसको देखकर कोई जग रहा है, क्रांति पैदा हो रही है और उस क्रांति को एक महान बल देने के लिए, इस चैनल को बढ़ाने के लिए हम बार बार ये चीजें देते हैं। इसमें हमारा सपोर्ट करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ो ताकि हम आने वाले समय में सफल हों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार, मेरा नाम ज्योति है और मैं एक जवान की वाइफ हूँ। अभी कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो डाला था जिसको आप सभी ने देखा है। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि ऐसा क्या हुआ था कि मुझे वो ऑडियो को अपलोड करना पड़ा। लगभग तीन महीने से मुझे CO की वाइफ परेशान कर रही थी, टॉर्चर कर रही थी।
तो मुझे ये कदम उठाना पड़ा। बल्कि जब मैंने ये कदम उठाया, ये मैंने कदम उठाया है, इस बात का मेरे हस्बैंड को पता नहीं था। फिर भी जिस दिन ये वीडियो अपलोड हुआ, उस दिन मेरे हस्बैंड को कॉल्स पे कॉल्स आने लगे और उन्हें ये धमकी दी गई कि तूने ये क्यों किया, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, रेजिमेंट की बेइज्जती हो जाएगी, ऐसे हो जाएगा। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जिनको रेजिमेंट की इज़्ज़त की पड़ी है ना, उनको मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो इज़्ज़त के लिए इतना मरते हैं वो ऐसे काम नहीं करते हैं जैसा उन्होंने किया। और साथ में मैं ये कहना चाहती हूँ कि CO की वाइफ मुझ पे ऑर्डर झाड़ती है, मुझको ऑर्डर देती है कि रूम खाली करो, क्यों आई यहाँ पे, दूसरों का हक तुम खा रही हो, और तुम जैसियों को मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि तुम बाहर जाकर क्या करती हो, क्या जानती है वो मेरे बारे में। मैं उससे पूछ रही हूँ कि वो क्या जानती है, क्यों वो मेरे करैक्टर पर उंगली उठाती है। साथ में ये भी कहती है कि तुम या तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम तो अपने हस्बैंड के साथ ऐश मस्ती करने आई हो। एक औरत को एक औरत के लिए इस तरह की बातें बोलना शोभा देती है क्या? ये वो औरत नहीं समझती, क्योंकि उसको बहुत घमंड है। घमंड इस बात का है कि वो एक अफसर की वाइफ है, इसीलिए उसको घमंड है। वो जो चाहे बोल सकती है और जो चाहे जिस पे चाहे अत्याचार कर सकती है। वो मुझे रूम खाली करने का ऑर्डर दे देती है और दो दिन बाद फिर से यही कहती है कि रूम खाली हुआ कि नहीं हुआ, जिस पर मैं ये कहती हूँ कि मैम मेरे हस्बैंड को ऑर्डर नहीं मिला है रूम खाली करने का, तो मैं अकेले रूम कैसे खाली कर सकती हूँ। तो वो ये कहती है कि ठीक है तुम रुक जाओ, मैं अभी ऑर्डर दिलवाती हूँ। वो CO है जो वो ऑर्डर दिलवा रही है कि वो क्या समझती है खुद को। तो उसने CO को कॉल कर दिया होगा, उसके दो तीन मिनट बाद ही इनको कॉल आता है, तो जिसमें ये कहा जाता है कि तू अपनी वाइफ को बोल कि वो CO की वाइफ से सॉरी फील करे, नहीं तो बहुत बुरा होगा। और वैसे तेरी वाइफ की औकात ही क्या है कि वो एक CO की वाइफ से ऐसे बात करे और ऐसे उसके सामने खड़ी होके बात करे, ऐसी उसकी औकात ही क्या है। इस तरह से उसने मुझे कहा। तो मेरे हस्बैंड ने ये कहा कि मेरी वाइफ की कोई गलती नहीं है जिससे कि वो माफ़ी मांगे, उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। उसके बाद क्या होता है कि इसका रीज़न जानने के लिए मेरे हस्बैंड CO से मिलने जाते हैं और मेरी रिपोर्ट्स को भी साथ में लेके जाते हैं। CO को पता होता है कि मैं मुझे यहाँ रूम इसीलिए दिया गया था क्योंकि यहाँ उन्हीं को रूम मिला था जिनकी मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं, तो मुझे भी इसीलिए रूम दिया गया था। पर CO ने रिपोर्ट्स देखने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि वो जानता था कि हमें मेडिकल प्रॉब्लम है। तब भी उसने यही कहा कि रूम खाली कर दे या मेरी वाइफ से माफ़ी मांग ले। क्यों उसकी वाइफ से क्यों माफ़ी मांगे? मैंने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि मैं माफ़ी मांगू? मैंने तो कुछ किया ही नहीं था। आप लोगों ने ऑडियो में सुना ही होगा कि मैंने कौन सा गुनाह किया था, ऐसी मैंने क्या बात उसको बोली थी कि सिर्फ CO या CO की वाइफ ही मुझे नहीं झुका रहे थे, बल्कि रेजिमेंट के बहुत सारे बंदे मुझे झुकने को बोल रहे थे, जो कि CO के चमचे आगे पीछे घूमते फिरते हैं वो।
मुझे झुकने के लिए बोल रहे थे और धमकियाँ दे रहे थे। मैंने उनकी बात नहीं मानी। इस पर से क्या हो गया कि सीओ ने रूम खाली करने का ऑर्डर दे दिया कि आपको यहाँ पे दो साल, पिछली लोकेशन में आपको दो साल हो चुके हैं, यहाँ आपको तीन महीने हो चुके हैं, अब आपको रूम खाली करना ही होगा। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि मुझे तो रूम से निकाला गया, मेरी प्रॉब्लम थी फिर भी मुझे रूम से निकाला गया, पर जो लेडी यहाँ पे रह रही है, जिस दिन मुझे रूम से निकाला गया उसी दिन वो लेडी यहाँ आई है, क्योंकि ये प्लानिंग सीओ की वाइफ की पहले से ही थी। वो उस लेडीज को लाना चाहती थी जो उसकी पर्सनल है, और उसने उसी दिन उसको लाया जिस दिन मुझे निकाला गया। ये तो बात साफ साफ जाहिर हो रही है ना, सबको दिख रहा है कि उसने उसी दिन उसको बुलवाया जिस दिन मुझे निकाला गया, क्योंकि वो उसकी पर्सनल थी। और वो लगभग सात आठ साल से अपने हस्बैंड के साथ रह रही है, बल्कि यहाँ तक कि उसको कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, फिर भी उसको रूम दिया गया। और जिनको हम जैसों को प्रॉब्लम है, हमें रूम से निकाला गया। मेरे अलावा वहाँ दो फैमिलीज और भी रह रही थी, उनको कभी भी तीन महीने के अंदर कोई कॉल नहीं आया सीओ की वाइफ का, यहाँ तक कि वो उनका हाल चाल भी नहीं पूछती थी, बस वो मुझे ही कॉल करती थी और रूम खाली करने के लिए बोलती थी। ऊपर से मेरे करेक्टर पर उंगली उठाती थी। क्या हक है उसको दूसरों को करेक्टर पर उंगली उठाने की? तो मेरे हस्बैंड को दो दिन के अंदर रूम खाली करने का ऑर्डर दे दिया जाता है। मेरे हस्बैंड सीओ से ये भी पूछते हैं कि सर मुझे आउट लिविंग दी जाए, मैं अपनी वाइफ को सिविल में रखना चाहता हूँ। जिस पर से सीओ यही कहता है कि नहीं, मैं तुझको आउट लिविंग नहीं दूंगा, क्योंकि तेरी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तू और तेरी वाइफ तो बहाने मारकर यहाँ रह रहे हो, तुम तो झूठ ही बहुत ज़्यादा बोलते हो। बल्कि रिपोर्ट्स को देख कर भी उसने इग्नोर कर दिया, उसने रिपोर्ट्स भी नहीं देखी। तब उसने बात को पलट दिया और यही कहा कि दो साल हो चुके हैं, अब रूम खाली कर दो। मैं ये सोच रही हूँ कि एक सीओ होकर, वो इतनी ऊंची पोस्ट पे होकर अपनी वाइफ के इशारों पे नाचता है, वो भी उस वाइफ के इशारों पर जो वाइफ झूठ बोलती है और झूठ के सिवा कभी सच बोलती ही नहीं है, जिसने झूठ झूठ बोलकर ही मेरे साथ इतना अत्याचार किया, मुझे मेंटल हरासमेंट किया गया, टॉर्चर किया गया तीन महीने से, और मेरे हस्बैंड को भी यूनिट में टॉर्चर किया गया। सब लोग उनको टॉर्चर करते थे, यूनिट का एक एक बंदा उनको टॉर्चर करता था, कोई उनके फेवर में नहीं था, कोई भी नहीं, क्योंकि सब यही सोचते थे कि हम भी फंसेंगे, ये ऐसा काम कर रहा है तो इसके साथ हम ना कहीं फंस जाए, इसीलिए सब साइड में हो गए और मेरा हस्बैंड एक साइड, पूरी यूनिट एक साइड, किसी ने भी साथ नहीं दिया। फिर भी कोई बात नहीं थी, ये परेशान रहते थे और मुझे कभी भी इन्होंने अपनी परेशानी नहीं बताई। हालांकि घर पे आ, आते थे तो कुछ नहीं बोलते थे, चुप रहते थे।
क्योंकि मैं, मुझे मेडिकल प्रॉब्लम है और मैं परेशान रहती हूँ बहुत, इसीलिए शायद ये मुझे नहीं बताना चाहते थे कि ऐसी प्रॉब्लम है, मैं परेशान हूँ। बहुत टाइम से ये परेशान थे। एक दिन जब मैंने इनको कॉल किया तो ये रोने लग गए फ़ोन पे, एकदम से इनको रोना आ गया। तो मैंने ये कहा, क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हो? तो उन्होंने मुझे इतना ही कहा कि ठीक है, ये बात है, इसको यहीं ख़त्म करते हैं और हम यहाँ से चले जाते हैं, क्योंकि मुझे बहुत टॉर्चर किया जा रहा है, हर एक बंदा मुझे धमकी दे रहा है, उल्टी सीधी धमकी मुझे दे रहा है, इसलिए हम रूम खाली कर देंगे, हमें यहाँ पे नहीं रहना है जहाँ पे इतनी धमकियाँ दी जाती हैं। उसके बाद फिर भी इन्होंने CO से एक बार फिर रीज़न पूछा कि सर हमारा रूम खाली क्यों किया जा रहा है, हमारा ट्रीटमेंट चल रहा है, हमें इस तरह से रूम से नहीं निकाला जाना चाहिए। फिर भी CO ने इस बात को नहीं माना और उसने लेटर दे दिया रूम खाली करने का। ठीक उसके दो दिन बाद यही ऑर्डर आता है कि एक घंटे के अंदर रूम खाली करो। मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब एक अफसर का रूम खाली होता है, जब एक अफसर कहीं पोस्टिंग जाता है या कहीं भी रूम शिफ्ट करता है, उसके सामान की पैकिंग के लिए एक तो दस बारह बंदे होते हैं और ऊपर से वो दो तीन महीनों से उसकी पैकिंग चलती है। और जब हमारे लिए रूम खाली करने के लिए बोला गया तो सिर्फ एक घंटे का टाइम दिया गया। एक घंटे में कौन रूम खाली कर सकता है? और ना हमारे पास कोई गाड़ी थी, ना कोई साधन था कि हम कैसे घर जाएं। फिर भी हमने जैसे तैसे अरेंज किया। जो हमारे पे बीती वो हम ही जानते हैं कैसे हमारे पे बीती, ये हम अच्छी तरह जानते हैं। और साथ में मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर मुझे रीजन नहीं दिया गया कि क्यों मुझे बेइज्जत किया गया, मुझे बदनाम किया गया CO की वाइफ के द्वारा और रूम से निकाला गया, अगर मुझे सही डिसीजन नहीं मिला और इस बात का रीज़न नहीं मिला कि क्यों ऐसा हुआ, ऐसा मैंने क्या किया था, तो मैं अगली वीडियो में रेजिमेंट का नाम भी लूँगी और CO और उसकी वाइफ का नाम भी लूँगी। फिर मैं ये नहीं सोचूंगी कि रेजिमेंट की बदनामी होगी कि क्या होगा। एक औरत के लिए उसकी इज्जत बहुत बड़ी बात होती है और जो रेजिमेंट की इज्जत की बात आती है, मैं समझती हूँ कि रेजिमेंट को बहुत टाइम हो गया है स्टैंड हुआ, बहुत टाइम हो गया, बहुत टाइम से खड़ी है रेजिमेंट। इज्जत होती है, वो इज्जत इन अफसरों ने ही नहीं बनाई है, वो इज्जत जवानों ने बनाई है अपने खून पसीने से। और बेइज्जती इनकी हो रही है कि हमने रेजिमेंट खड़ी की है, हमारी बहुत बेइज्जती हो रही है, रेजिमेंट की बदनामी नहीं होनी चाहिए, CO का नाम नहीं आना चाहिए, CO की वाइफ का नाम नहीं आना चाहिए। क्यों? अगर मुझे रीजन नहीं मिला तो मैं दो चार दिन के अंदर दूसरी वीडियो अपलोड करूंगी और जिसमें मैं सबसे पहले रेजिमेंट का ही नाम लूंगी और CO और CO की वाइफ का नाम लूंगी।
और साथ में मैं ये भी कह रही हूँ कि जिस टाइम मेरे हस्बैंड ऑन ड्यूटी होंगे, अगर उनको किसी भी तरह से परेशान किया गया, उनको हरासमेंट किया गया और उनको कुछ भी होता है तो इसके जिम्मेवार ऐसे CO और CO की वाइफ होंगे। ये मेरी वार्निंग है, ये मैं वार्निंग दे रही हूँ। और रेजिमेंट का नाम मैं पक्का लूँगी नेक्स्ट वीडियो में, इससे पहले कि मुझे रीजन दिया जाए मुझे रूम से क्यों निकाला गया, और जो मेरी इज्जत को उछाला गया है ना, उसका भी मुझे रीजन चाहिए। जो लेडी मेरे बारे में जानती नहीं है वो मेरी इज्जत किस तरह उछाल सकती है? हम तो कभी किसी की इज्जत नहीं उछालते जिसको हम नहीं जानते हैं। उसकी हिम्मत कैसे हुई एक CO की वाइफ की? वो एक CO की वाइफ है, वो CO तो नहीं है, खुद को CO बनकर बैठी हुई है। और मैं CO को एक राय देना चाहती हूँ कि वो अपने वाइफ के इशारों पे नाच रहा है, तो उसको एक काम कर लेना चाहिए कि उसको चूड़ियाँ पहन लेनी चाहिए और घर पे बैठना चाहिए और अपनी वाइफ को ड्रेस पहना के ऑफिस में बिठाना चाहिए। क्यों? क्योंकि सारी कमांड तो वही देती है, जिसको रूम देना है उसको दे रही है, जिसको रूम नहीं देना है उसको भी दे रही है, जिसको निकालना चाहती है उसको निकाल रही है, और जिसको यहाँ पे रहने की जरूरत नहीं है उसको रख रही है। सारे ऑर्डर तो वही देती है। यहाँ तक कि जवानों को क्या करना है क्या नहीं करना है, CO पहले अपनी वाइफ से पूछता है कि क्या करना है, उसकी वाइफ जो बोलेगी CO जवानों को भी वही ऑर्डर देता है। अरे जब उसकी बीवी की इतनी चलती है तो उसको ही CO बना दिया जाए। मेरी तो यही राय है कि वो इतना अपना हक जमा के बैठी है कि वो CO की वाइफ नहीं, वो CO है, और मुझे बोलती है कि तुम्हारी औकात नहीं है मुझसे बात करने की, तुम मुझे जवाब देती हो। अगर मैं किसी क्वेश्चन का जवाब दे रही हूँ तो वो मुझे मेरी औकात दिखाएगी। वो होती कौन है मेरी औकात दिखाने वाली मुझे? ये मेरी वार्निंग है कि मैं अगली वीडियो में रेजिमेंट का नाम ज़रूर और ज़रूर लूँगी और CO और CO की वाइफ का नाम भी लूँगी। और मेरे हस्बैंड को प्रेशराइज ना किया जाए और कुछ होता है तो CO और ऐसे और CO की वाइफ का नाम सबसे पहले लूँगी।